नमस्कार दोस्तों, Garden gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ मेरा Pot variety का जरबेरा और बहुत ही छोटा Pot में रहता है दोस्तों और बहुत सारा फूल देता है। ये देखिए यहाँ पे फूल सब आ रहा है और बर्ड्स भी देखिए। और ये ऐसा वैरायटी है दोस्तों, एक साथ आपका पाँच छः खिल जाता है और मिनी जरबेरा बोल सकते हैं आप इसको। और ये साल में किसी भी महीने में फूल देने वाला पौधा है और जो स्टैंडर्ड जरबेरा रहता है वो एक एक खिलता है, लेकिन वो हाइट में खिलता है और बड़ा फूल देता है। और ये बहुत सारा कलर में आता है दोस्तों, ये जो देख रहे हैं ड्वार्फ वैरायटी। और ये बाई कलर भी आता है, ये एक बाई कलर है, नेक्स्ट डे ये कलर चेंज कर देगा। येलो कलर नहीं आ रहा है, येलो और ऑरेंज ये मिक्स है दोस्तों और सेंटर रहता है इसका ब्लैक। Pot का साइज़ देखिए आपका छः इंच भी नहीं है, चार इंच का Pot है। और नर्सरी से मैं जब ख़रीद के लाया था वही Pot में ये लगा हुआ है। और इसमें ऊपर से मैं डाला था दोस्तों आपका सीवीड एक्सट्रैक्ट का लिक्विड। और छोटे से Pot में केमिकल फर्टिलाइज़र डालना ठीक नहीं रहता है और क्वांटिटी अगर आपका ज़्यादा हो जाता है तो पौधा जल भी सकता है। तो अगर आप एन पी के उन्नीस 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 देते हैं तो बस एक चुटकी ही देना चाहिए और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो रहता है इसको फोलियर स्प्रे करना चाहिए। और इसको दोस्तों तेज़ धूप से बचाइए दोपहर का और मॉर्निंग का सनलाइट दीजिए, आधा घंटे का दे देंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। और फंजीसाइड थोड़ा स्प्रे करना पड़ता है क्योंकि बारिश अभी भी कभी-कभी हो रहा है और डायरेक्ट रेन में आप रखते हैं तो फंजीसाइड ज़रूर डालिए और डायरेक्ट रेन से इसे बचाना भी चाहिए दोस्तों। हो सके तो इसे ऐसे एरिया में रखिए जहाँ पे इसको इनडायरेक्ट लाइट मिले और डायरेक्ट रेन भी ना मिले। और बस कुछ नहीं दोस्तों, इसे डिजीज भी कुछ नहीं लगता है और अगर लगता भी है तो आपका लीफ में स्पॉट सब ये सब लगता है। तो ऐसे में आप फंजीसाइड का रेगुलर स्प्रे कीजिए सात दिन में एक बार, एक लीटर पानी में एक ग्राम डाल के। और ये दोस्तों फर्टिलाइज़र डालते रहेंगे तो ये आपको फूल देता रहेगा। जाइम और सीवीड एक्सट्रैक्ट बहुत बढ़िया रहता है और वो ऑर्गेनिक चीज़ रहता है दोस्तों। और सुपर सोनाटा का आप स्प्रे कर सकते हैं, सुपर सोनाटा एक ऑर्गेनिक चीज़ है। और इसका पत्ते से आपको पता चल जाएगा plant हेल्दी है या नहीं। देखिए बहुत शाइनी लीव्स है और लीफ में अगर स्पॉट दिखे या फिर पत्ता काला दिखे तो उसे आपको तोड़ देना है और रेगुलर इसमें पानी देना है, मॉइस्ट रखना है दोस्तों। लेकिन ड्रेनेज होल आपका अच्छा रहना चाहिए, इसीलिए प्लास्टिक के Pot प्रीफर करना चाहिए। इसका फूल दोस्तों बहुत लॉन्ग लास्टिंग वाला रहता है और एक एक फूल इसका पंद्रह बीस दिन तक जाता है और देखने में भी बहुत सुंदर है। साइज उतना बड़ा नहीं है लेकिन बहुत सारा फूल देता है और ये ड्वार्फ वैरायटी लगाना चाहिए। ये दोस्तों सीड से भी हो जाता है और सीड बहुत सारे वेबसाइट में मिलता है। और अगर आप नर्सरी से ख़रीद के लाते हो तो इसका प्राइस रहता है सौ से लेकर डेढ़ सौ रुपया, तो थोड़ा कॉस्टली रहता है, लेकिन ये अभी देखिए समर तक चल जाएगा और समर में अगर आप इसे बचा लिए तो ये परमानेंट जैसा कंटिन्यू भी करेगा दोस्तों। प्रोपागेशन की अगर बात करें तो इसका आप सीड कलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन एक फूल से तीन या चार बहुत कम सीड निकलता है और सीड दोस्तों आप डाल के बना सकते हैं, उसमें बहुत टाइम लगता है और बहुत लेट से फूल आता है। लेकिन आप डिवाइड करके अगर आप बनाते हैं, यहाँ से देखिए साइड सूट सब आता है और डिवाइड करके बनाते हैं तो उसमें से जल्दी फूल आता है और दो तरह से आप इसका प्रोपागेशन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक एडेनियम है और ये भी दोस्तों बहुत कमाल का फूल दिया है और साइज में देखिए बहुत बड़ा है। इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ। ये देखिए यहाँ पे मेरा और कुछ जरबेरा है लेकिन इसमें फूल नहीं आया है और ग्रोथ देखिए बहुत अच्छा चल रहा है। अभी मैं इसमें एन पी के उन्नीस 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 और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दिया हूँ दोस्तों। और ये देखिए ऐसे आपको ओल्ड पत्ता सब आपको निकालना है और ये सब इन्फेक्शन पैदा करते हैं। ओल्ड पत्ता नीचे की तरफ और जो स्पॉट वाला पत्ता ऊपर की तरफ रहते हैं उन सभी को आपको हटाना होता है और ज़्यादा आपको क्राउडेड नहीं रखना है। अगर ये ज़्यादा बूसी हो जाता है तो आप इसे डिवाइड करके दूसरे गमले में लगा सकते हैं। इन छोटे-छोटे बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे मैं एक डिवाइड करके लगाया हूँ और ये बहुत छोटा सा पौधा है अभी और इसे अगर एक महीना और लग जाएगा तो ये दोस्तों बहुत बड़ा हो जाएगा। इसे गमले में मैं लगा दूंगा और इस तरह आप इसका प्रोपागेशन कर सकते हैं। बारिश इसका मेन डेंजर टाइम रहता है और बारिश जब निकल जाता है दोस्तों तो ये और मरता नहीं है। बारिश में इसको रूट रॉट और क्राउन रॉट का चांस रहता है। तो अभी आप जरबेरा बाय करके ला सकते हैं नर्सरी से, किसी भी वैरायटी, देसी हो या स्टैंडर्ड हो या फिर ये मिनी वैरायटी हो, Pot variety. तो दोस्तों ये था जरबेरा के ऊपर एक छोटा सा वीडियो। फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। नमस्कार।